नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर। और जैसा कि आप देख सकते हैं, आज हम बात कर रहे हैं gmm pfaudler की। और ये बात इसलिए करी जा रही है कि जो लास्ट वीडियो था मैंने बताया था एंड उसके बाद में शेयर प्राइस को जाना था ऊपर, लेकिन शेयर प्राइस स्टिल नीचे की तरफ जा रहा है। अगर हम वन डे की चार्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पर ये शेयर गया थर्टी सिक्स फोर्टी के आसपास, उसके बाद फिर ये शेयर डाउन गया पैंतीस सौ बीस के आसपास, फिर यहाँ कंसोलिडेशन चलता रहा एंड then उसने बाउंस बैक मारा और यहाँ गया वो छत्तीस सौ सत्तर के आसपास, ठीक है। उसके बाद में शेयर गया तो थर्टी सिक्स एटी तक था, क्योंकि मैंने थर्टी सिक्स एटी तक भी बाय किया शेयर को, और ये शेयर जाके लास्ट बंद हुआ है थर्टी फाइव सेवेंटी नहीं, थर्टी फाइव नाइन्टी फाइव पे बंद हुआ है, ठीक है। करेक्शन यहाँ पर नहीं हुआ है, लेकिन मैं बता देता हूँ आपको। उसके बाद में अगर हम फाइव डे के चार्ट की बात करें तो देखिए आपको गिरावट ही देखने को मिल रही है। कहाँ से? फोर थाउजेंड से ये शेयर फोर थाउजेंड तक जा चुका था। अगर हम एक मंथ के चार्ट की बात करें तो ये शेयर यहाँ पर हाई बना के छः हज़ार का, उसके बाद गिरना शुरू किया और बॉटम पे आया छत्तीस तेरह रुपये के ऊपर, और आज जो है वो आपको थर्टी फाइव और उसके आसपास में मिल रहा है थर्टी फाइव सेवेंटी। तो ये भी बाइंग प्राइस बहुत ही अच्छी बाइंग प्राइस है। आप यहाँ पर भी आप एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि ये देखिए सिक्स मंथ पहले कोरोना के टाइम पे अगर इसकी प्राइस आप देखेंगे तो करीब बाईस सौ रुपये के आसपास, तेईस सौ रुपये के आसपास आप मान के चलें। लेकिन उससे पहले भी कुछ खास नहीं था, उससे पहले उससे भी सस्ता था। तो इसके अंदर में ज़्यादा करेक्शन नहीं हुआ है, इसके अंदर में ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार रुपये ही टूटा एंड then उसके बाद में ही चढ़ना स्टार्ट हुआ और देखिए रुका ही नहीं, रुका ही नहीं है, और हाईएस्ट बना दिया था इसने साढ़े छः हज़ार का यहाँ पे। तो वो वाली बात है कि मैं आपको जो बताना चाह रहा हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है, इस कंपनी को केवल और केवल इनके सीईओ ने एट डिस्काउंटेड प्राइस पर जो है ओपन मार्केट के अंदर में सारे शेयर सेल कर दिए हैं, केवल सारे शेयर सेल कर दिए हैं, ठीक है। इसलिए जो प्राइस है ना वो यहाँ पर है इसका ऑलमोस्ट आसपास, तो इससे नीचे तो ये प्राइस गिरने वाला नहीं है, थर्टी फाइव हंड्रेड से नीचे ये प्राइस नहीं गिरेगा। कंपनी बहुत स्ट्रांग है। और आज की लेटेस्ट अपडेट भी मैं आपको बता देता हूँ क्यों ये प्राइस हाइक किया था और क्यों ये प्राइस वापस से नीचे आया है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो हम चलते हैं और जीएमएम के लिए ये रहा, ये रहा न्यूज़ आपके सामने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं gmm pfaudler inaugurates glass line equipments manufacturing facility in Hyderabad, ठीक है। तो हैदराबाद के अंदर में, और ये आज का ही न्यूज़ है, ये देख सकते हैं आप अक्टूबर सेवन आज का ही न्यूज़ है, और माफ़ कीजिए मतलब कल का न्यूज़ है। आज बेसिकली जो इफेक्ट डालेगा वो आज डालेगा शेयर पे।
न्यूज़ कल का था लेकिन आ चुका था और G M M P Pfaudler inaugurate glass line equipment in Hyderabad Tuesday को आ चुका था। एंड तभी शेयर के अंदर में थोड़ा सा आप देख सकते हैं पॉजिटिवनेस देखने को मिली, लेकिन जो हमारे सेलर्स हैं, जो हमारे सेलर्स हैं ना, उनको थोड़ा सा इनसिक्योरिटी फील हो रही है और वो बाहर जा रहे हैं। बाहर जाने की वजह से जो है प्राइस अनस्टेबल होता जा रहा है इसका। तो बाइंग जो है ना, बाइंग इतनी अच्छी नहीं हो पा रही है क्योंकि सेलिंग ज़्यादा होती जा रही है। तो बाइंग का जो रेशो जो उसको बढ़ाने वाला है ना, जिससे वो अपर सर्किट को भी हिट करे, वो नहीं हो पा रहा है। तो बेसिकली क्या है कि कंपनी जो है ऑलरेडी इतनी फंडामेंटली इतनी स्ट्रांग है। अगर कंपनी का आप रिटर्न देखेंगे ना, ग्राफ तो ऐसे ही जाएगा, ऐसे ही ग्राफ जा रहा है केवल, ठीक है। और डिस्काउंटेड प्राइस की वजह से ग्राफ गिरा है, अब यहाँ आके कंसोलिडेशन कर रहा है, ठीक है। भैया इसका ग्राफ कैसे था, ऐसे था, ऐसे था, ऐसे था और ऐसे आके ऐसे गिर गया। तो यहाँ कंसोलिडेशन करके ये ऊपर जाने लगा, यहाँ पर डिस्काउंटेड प्राइस हुआ, यहाँ से फिर कंसोलिडेशन करेगा और ऊपर ही जाएगा। चलिए थोड़ा सा आपको वैल्यू रिसर्च के बारे में मैं इसके बारे में भी बता देता हूँ कि वैल्यू रिसर्च क्या कहती है। तो वैल्यू रिसर्च हम G M M P Pfaudler की कर रहे हैं और वैल्यू रिसर्च के अंदर में हम देखते हैं ये ग्राफ है, जो ब्लू है वो G M M P Pfaudler का ग्राफ है। अगर आप ग्राफ को ध्यान से देखें तो जो बेसिकली यहाँ ये ब्लू लाइन जो है जहाँ ये मैच कर रही है तीनों को, तो G M M P Pfaudler का जो परसेंटेज देख सकते हैं वो आ रहा है 143% और स्मॉल कैप जो है उसका परसेंटेज आ रहा है 17% और जो इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर का जो परसेंटेज आ रहा है वो है माइनस ट्वेंटी। लेकिन क्या हो गया है कि प्राइस जो है ना एक्चुअल में क्या है कि थोड़ा सा ओवर बॉट हो चुका था। इसका जो आर एस आई लेवल है ना वो थोड़ा सा ऊपर जाने की वजह से ओवर बॉट हो चुका था। अब आप यहाँ पर देखें प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखें आप इसका, ठीक है। ऊपर तो चल रहा है कितना 118 और नीचे कितना चल रहा है 54। आज हम यहाँ आते हैं तो ये दोनों आपस में मैच होने वाले हैं, तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ये इसका रेजिस्टेंस लेवल है, ये इससे ज़्यादा गिरने वाला नहीं है। और मैं आपको बताता हूँ कि क्यों इसका आर एस आई लेवल के बारे में भी थोड़ा सा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो जोन है ना, यहाँ पर आपके यहाँ पर जो जोन बन रहा है ये ओवरबॉट का जोन है। देखिए जो ये शेडो आ रही है ना यहाँ पर, ये क्या है, ओवरबॉट का जोन आ रहा है, ये देखिए ये। तो जब ये ओवरबॉट होने लग गया था ना, क्यों? क्योंकि उन्होंने डिस्काउंटेड प्राइस पर इतने सारे शेयर अलॉट कर दिए, शेयर ऑलरेडी यहाँ पर था, तो क्या हुआ, ओवरबॉट हुआ। ओवरबॉट होने के बाद ऊपर तक गया और फिर करेक्शन आ गया, ठीक है। ये देखिए आप ग्रीन कैंडल जो है वो लास्ट की कैंडल, उसके बाद एक बड़ी रेड कैंडल है, उसके बाद एक और छोटी रेड कैंडल है। तो ये करेक्शन हो रहा है। और जब यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ पर एक सिग्नल आएगा, कहाँ पे, जहाँ ये ब्लू लाइन है आपकी, ये ब्लू लाइन, तो ये क्या होगा, ये ब्लू लाइन गोल्डन क्रॉसओवर करेगी इस तरीके से, ठीक है, ये क्रॉस ओवर होएगा ऐसे दोनों का, और वही चीज़ इंडिकेशन यहाँ पर भी अपर का आएगा, मतलब जब शेयर जो होंगे वो यहाँ से भी वही इंडिकेशन देंगे जहाँ पर आपका शेयर ऊपर जाएगा। देखिए यहाँ पर देखिए क्या रैली आई थी, ठीक है, ये गिरा है अभी कोई दिक्कत नहीं है, वापस जाएगा। तो गाइस ये था gmm pfaudler के बारे में मेरा ओवरव्यू, ठीक है। मैंने खुद ने इसको 3680 पर बाय किया हुआ है, ठीक है, लेकिन आप इसमें से निकलिएगा नहीं, होल्ड करिए। अच्छी कंपनी होती है उसको किसी भी प्राइस में ख़रीदा जा सकता है, क्योंकि वो उसका शेयर का प्राइस ऊपर ही जाना है, आज नहीं तो कल। तो guys thank you so much and thank you so much for being with me, and guys please subscribe my channel and hit the bell icon ताकि आपको ऐसे ही नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। और नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं gmm pfaudler के बारे में या किसी और शेयर के बारे में। धन्यवाद।